अनंत ब्रह्मांड के केंद्र में, जहां रहस्य खगोलीय पिंडों के रूप में रहते हैं, एक भयानक राग अंतरिक्ष के निर्वात को भर देता है। ब्रह्मांड के रहस्यों को प्रतिध्वनित करते हुए अरबों वर्षों से एक गहरा राग गूंज रहा है। साथी खोजकर्ता Apex Facts के एक और आकर्षक वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम घर से Perseus cluster के केंद्र तक 250 मिलियन प्रकाश वर्ष की चौंका देने वाली यात्रा करते हैं। हमारी यात्रा हमें एक Supermassive Black Hole तक ले जाती है, एक ब्रह्मांडीय विशालकाय जिसकी पहुंच इतनी प्रभावशाली है कि वह अपनी आकाशीय symphony बजाता है। एक्सरे की भाषा में लिखी गई एक symphony और sonification नामक एक असाधारण प्रक्रिया के माध्यम से ध्वनि में परिवर्तित हो जाती है। इस Supermassive Black Hole के चिलिंग ऑडियो क्लिप के बारे में 10 सबसे पेचीदा तथ्यों को उजागर करने के लिए हमसे जुड़े। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे NASA के द्वारा जारी की गई 250 मिलियन प्रकाशवर्ष दूर स्थित एक Supermassive Black Hole से निकलने वाली ध्वनि तरंगों की भयावह ऑडियो क्लिप। तो आइए सुनते हैं सबसे पहले NASA द्वारा जारी किया भयावह ऑडियो क्लिप जो कि 250 मिलियन प्रकाशवर्ष दूर स्थित एक Supermassive Black Hole से निकलने वाली ध्वनि तरंगों से उत्पन्न हुआ माना जाता है। आइए अब हम जानते हैं इस ध्वनि तरंग से जुड़े 10 पेचीदा तथ्य। तथ्य एक, चंद्रा एक्सरे वेधशाला। NASA के चंद्रा एक्सरे वेधशाला के डेटा का उपयोग करके Black Hole का ऑडियो क्लिप बनाया गया था। 1999 में शुरू की गई वेधशाला दुनिया की सबसे शक्तिशाली दूरबीनों में से एक है और ब्रह्मांड के उच्च ऊर्जा क्षेत्रों से एक्सरे का निरीक्षण कर सकती है। तथ्य दो, sonification. ऑडियो क्लिप डेटा को ध्वनि में परिवर्तित करके बनाया गया था। एक्सरे की तीव्रता का प्रतिनिधित्व करने के लिए विभिन्न पिचों और आयतन का उपयोग किया गया था। यह प्रक्रिया हमें डेटा की बेहतर व्याख्या करने और ब्रह्मांडीय घटनाओं को समझने का एक नया तरीका प्रदान करती है। तथ्य तीन, supermassive black hole. Audio clip में दिखाया गया Black Hole एक Supermassive Black Hole है जो पृथ्वी से 250 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर Perseus cluster के केंद्र में स्थित है।
Supermassive Black Hole सबसे महत्वपूर्ण प्रकार हैं, हमारे सूर्य के द्रव्यमान का लाखों या अरबों गुना अधिक। तथ्य चार, Perseus cluster. Perseus cluster ब्रह्मांड में सबसे विशाल ज्ञात वस्तुओं में से एक है। इसमें मल्टीमिलियन डिग्री गैस के विशाल बादल में हजारों आकाशगंगाएं हैं। Black Hole इस गैस बादल पर महत्वपूर्ण प्रभाव डाल रहा है। तथ्य पाँच, बी फ्लैट पिच। दिलचस्प बात यह है कि Perseus cluster में Black Hole पियानो पर मध्य बी के नीचे सत्तावन ऑक्टेव का नोट बजा रहा है, मानव श्रवण से परे। यह मानव कानों की सीमा की तुलना में एक लाख अरब गुना अधिक आवृत्ति का अनुवाद करता है। तथ्य छह, ब्रह्मांडीय ध्वनि तरंगें। Black Hole द्वारा उत्पन्न ध्वनि तरंगें ब्रह्मांडीय ध्वनि तरंगें हैं जो पिछले दो दशमलव पाँच अरब वर्षों से Perseus cluster में गैस के माध्यम से यात्रा कर रही हैं। ये ध्वनि तरंगें उस शक्तिशाली प्रभाव का प्रमाण हैं जो Black Hole अपने वातावरण पर डाल सकते हैं। तथ्य सात, ऊर्जा प्रभाव। इन ध्वनि तरंगों द्वारा वहन की जाने वाली ऊर्जा महत्वपूर्ण होती है। खगोल भौतिकी में लंबे समय से चली आ रही समस्या को हल करने के लिए यह पर्याप्त है, आकाशगंगाओं के समूहों में गैस ठंडी, संघनित और अधिक तारे क्यों नहीं बनाती है? Black Hole की ध्वनि तरंगों की ऊर्जा गैस को गर्म रखती है, जिससे तारा बनना बंद हो जाता है। तथ्य आठ, Black Hole गतिविधि। Black Hole के आसपास की गतिविधियों से ध्वनि तरंगें उत्पन्न होती हैं। जैसे ही सामग्री Black Hole में खींची जाती है, यह उसके चारों ओर एक अभिवृद्धि डिस्क बनाती है। इस डिस्क और Black Hole के बीच की बातचीत से उच्च ऊर्जा कणों के जेट बनते हैं, जो हमारे द्वारा देखी जाने वाली तरंगों को उत्पन्न करते हैं। तथ्य नौ, एक घटना से अधिक। ये ध्वनि तरंगें एक दिलचस्प घटना से अधिक का प्रतिनिधित्व करती हैं। वे वैज्ञानिकों को Black Hole और उनके आसपास के वातावरण का अध्ययन करने का एक अनूठा तरीका प्रदान करते हैं, जिससे हमें ब्रह्मांड में सबसे रहस्यमय वस्तुओं में से एक के व्यवहार और विशेषताओं को समझने में मदद मिलती है। तथ्य दस, भविष्य के निहितार्थ। Black Hole के इस गीत की खोज और sonification के उपयोग के भविष्य के Black Hole अनुसंधान के लिए गहरा प्रभाव हो सकता है। यह हमारे ब्रह्मांड के बारे में भविष्य की खोजों के लिए रोमांचक संभावनाओं की पेशकश करते हुए डेटा का अध्ययन और व्याख्या करने के नए तरीकों का द्वार खोलता है।
खगोलीय रहस्यों की यह गहरी यात्रा यहाँ समाप्त होती है, लेकिन हमारी ब्रह्मांड में अज्ञात की खोज जारी रहेगी। हमने आज देखा कि Black Hole कैसे अपनी खुद की अद्वितीय संगीत सभा का आयोजन करते हैं और इसके खगोलीय गीतों का sonification हमें ब्रह्मांड के अधिक समझने में मदद करता है। यदि आपने इस वीडियो का आनंद लिया है और अधिक रोमांचक और गहन सामग्री के लिए उत्साहित हैं, तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और share करें। आपके साझा करने से हमें और अधिक विशेष और उत्कृष्ट सामग्री प्रस्तुत करने में मदद मिलेगी। Apex Facts की अद्वितीय खगोलीय सामग्री के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। जब तक हम अगली खोज में आपका इंतजार करेंगे, आप अपने आसमान की ओर नजर दौड़ाएं और ब्रह्मांड की आश्चर्यजनक विस्तारित सृष्टि का आनंद लें। धन्यवाद।